जय हिंद साथियों, नमस्कार। ट्रिपल सी के मास्टर प्लान के साथ मैं हूं आपका दोस्त अभय और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार abhay excel computer में। साथियों, जब भी ट्रिपल सी एग्जाम की बात आती है तो हमारे मन में ट्रिपल सी एग्जाम से संबंधित बहुत सारे प्रश्न होते हैं, जिसमें प्रमुखता हमारी बात यह होती है कि कैसे कम समय में तैयारी करके हम ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप कर सकें। जी हाँ दोस्तों, अगर मेहनत ही हमें करनी है तो हम अच्छे से मेहनत करें ताकि हम किसी भी एग्जाम को सिर्फ पास ना करें, उसे टॉप करें, क्योंकि मेहनत है तो एक सही डायरेक्शन में और अच्छे से मेहनत की जाए ताकि हम कुछ नाम कमा सकें, अच्छा ग्रेड प्राप्त कर सकें। तो ट्रिपल सी की इस क्लास में मैं आज आपको पूरा मास्टर प्लान देने वाला हूं, जिसकी मदद से आप ट्रिपल सी एग्जाम को आसानी से टॉप कर सकते हैं। तो आपके कई सारे सवाल हैं जो प्रमुखतः मुझे कमेंट बॉक्स में मिले थे, उनका कलेक्शन यहां पर आपके सामने है। आइए देख लेते हैं कि आपके कौन-कौन से प्रश्न हैं और उन सभी प्रश्नों का उत्तर क्या है। दोस्तों, पहला प्रश्न आपका, कैसे करें ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी, हमें क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कौन सी क्लास अटेंड करनी चाहिए, कौन सा वीडियो हमें देखना है या फिर क्या हमें नहीं देखना है। इसी क्रम में हमारा दूसरा प्रश्न आता है कि ट्रिपल सी एग्जाम का पैटर्न क्या है और सिलेबस क्या है। मींस एग्जाम का पैटर्न क्या है, कैसे क्वेश्चंस आते हैं और हमारा सिलेबस क्या है, हमें पढ़ना क्या-क्या है, कौन से टॉपिक हमें कंप्लीट करने हैं। इसी क्रम में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कि क्या ट्रिपल सी एग्जाम में निगेटिव मार्किंग हो गई है। मींस हम जो एग्जाम देंगे क्या उसमें निगेटिव मार्किंग होगा, किसी प्रश्न का गलत उत्तर देंगे तो क्या हमारे अंक कट जाएंगे। ऐसे ही हमारा दूसरा क्वेश्चन होता है कि ट्रिपल सी के लिए किस बुक से तैयारी करें। मींस कौन सी ऐसी बुक है जिसे पढ़ के हम आसानी से ट्रिपल सी एग्जाम को बीट कर सकते हैं, टॉप कर सकते हैं। इसी क्रम में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कि पासिंग मार्क कितना होता है। मींस अगर ट्रिपल सी एग्जाम को हम टॉप करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें कितने नंबर चाहिए टॉप करने के लिए और पास करने के लिए कितने मार्क्स चाहिए। इसी क्रम में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है और मेरा सुझाव है जो आपके लिए है, पास होना है या टॉप करना है, आपके हाथ में आपका नतीजा है जो आज की इस क्लास में मैं आपको बताऊंगा। अगर फॉलो करेंगे तो टॉप करेंगे, कम फॉलो करेंगे तो पास करेंगे। इसी क्रम में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एग्जाम ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा। बहुत सारे बच्चे पूछते हैं, तो इन सभी सवालों के जवाब आज की इस क्लास में मिलने वाले हैं, क्योंकि इसका टॉपिक ही है सवाल आपके जवाब मेरे। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है अभय एक्सेल की class. Let's begin in this topic.
दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न था कि कैसे करें ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी। दोस्तों, ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी कैसे करनी है ये मैं आपको बताता हूं, आप ध्यान से सुनिएगा। कौन सी क्लासेस आपको अटेंड करनी है ये सब कुछ मैं आपको बता रहा हूं। दोस्तों, यहां पर आपके लिए मैंने पूरी 7 घंटे 45 मिनट की ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास कराई है, जहां पर 1100 अति महत्वपूर्ण प्रश्न मैंने आपको बताए हैं और ये सारे क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं। 3 महीने में 7 लाख से अधिक स्टूडेंट्स ने इसको देखा है और कमेंट बॉक्स में अपना रिव्यू दिया है। इस वीडियो को क्यों देखना है ये अभी मैं आपको बताता हूं। यहां पर आपको मिलने क्या-क्या वाला है वो आप जान लीजिए। इसमें स्टार्टिंग में मैंने 2 मॉडल पेपर दिए हैं जो एग्जैक्ट ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे आते हैं, जो लॉजिकल क्वेश्चंस हैं वो मैंने उसमें दे रखे हैं। Then chapter wise first chapter से लेकर लास्ट चैप्टर तक हर चैप्टर के क्वेश्चंस मैंने आपको दे रखे हैं। इसके अलावा founder names, full forms, Libre Office की शॉर्टकट कीज, लिब्रे ऑफिस के फाइल्स के एक्सटेंशंस हैं या अदर फाइल के एक्सटेंशंस हैं, लाइनक्स यूनिक्स की कमांड्स, ट्रू एंड फॉल्स, ये सारा कंप्लीट पैकेज आपको दिया है जिसे पढ़ के आप आसानी से ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप कर सकते हैं। तो ट्रिपल सी एग्जाम के लिए हजार वीडियो, सैकड़ों वीडियो देखने से अच्छा है कि आप एक वीडियो देखिए। मात्र एक वीडियो देख के आप ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी पूरी तरीके से अच्छे से कर सकते हैं। आपको अलग-अलग सर्च करने की कोई भी जरूरत नहीं है कि हम कौन सा टॉपिक पढ़ें और कौन सा टॉपिक ना पढ़ें। अगर आप ट्यूटोरियल रूप में मीन्स थ्योरी पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए आप प्लेलिस्ट पे जाएंगे, यहां पर आपको मिलेगा ट्रिपल सी चैप्टर आधारित प्रश्न। तो यहां पर आप चैप्टर आधारित प्रश्न भी पढ़ सकते हैं जहां पर अलग-अलग चैप्टर के क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से आप यहां से देख लेंगे। अब एक बात आप सभी के मन में आएगी कि आखिर सर जी के कहने पर हम ट्रिपल सी महामैराथन को क्यों देखें, तो आइए इसका जवाब भी आपके सामने है। अभी फरवरी का जो रिजल्ट आया था, रिजल्ट के बाद जो रिव्यू स्टूडेंट्स के मिले हैं वहां पर मैंने कुछ रिव्यू आपके सामने रखे हैं। यहां पर सचिन पाल जी ने कहा है कि धन्यवाद सर, भारत सरकार से अनुरोध है कि इस मैराथन क्लास को राष्ट्रीय मैराथन घोषित किया जाना चाहिए। इस मैराथन क्लास से तैयारी करके मुझे ट्रिपल सी फरवरी 2021 में बी ग्रेड प्राप्त हुआ है। बहुत बहुत धन्यवाद सचिन जी, आपको बहुत बहुत बधाई। आपकी यह मेहनत है जो आपने समय देकर इस पूरी क्लास को अटेंड किया और सिर्फ एक वीडियो से आपने ट्रिपल सी एग्जाम में बी ग्रेड प्राप्त किया है। ऐसे यहां पर अगर हम अलग पॉइंट्स को देखें तो यहां पर देखिए हमारे सामने पंकज गर्ग जी का मैसेज है, a lot of thanks to sir, I am passed with A grade by your blessing in triple C exam February 2021। Sir मैंने आपकी महामैराथन क्लास ली थी और भी बहुत सारी वीडियोस देखी थी जो आपने एग्जाम टाइम पे डाली थी और उसमें बहुत ज़्यादा फायदा हुआ। I can not believe that I got A grade means 75 to 84 numbers. Thank you again. धन्यवाद पंकज जी और आपको बहुत बहुत बधाई। ऐसे ही आप आगे बढ़ते रहें। एक क्लास ट्रिपल सी महामैराथन को देखने के बाद और एग्जाम टाइम पर जो पर डे हम ऑनलाइन क्लासेस आपके लिए चलाते हैं 7:30 पीएम पर, उन क्लास को अटेंड करके पंकज गर्ग जी ने ए ग्रेड प्राप्त किया है, इसके लिए इनको बधाई। इसी सीक्वेंस में हम देखें तो यहां पर Abhay sir you are great, thank you for your guidance to pass this exam, thank you to Abhay Excel Computer YouTube channel where all students are passed by the effort and guidance of direct Abhay Pandey sir. He started his channel to teach us for free of cost. By this your effort come true. Many of students are passed with good grades. Last but not least, be with with sir Abhay sir. Thank you sir. सीधी बात नो बकवास, ये है अभय एक्सेल की class. Let's begin in this topic. इन्होंने ट्रिपल सी एग्जाम में ए ग्रेड प्राप्त किया है। अनुराग मिश्रा जी हैं, उन्होंने अपना रिजल्ट भी हमारे साथ शेयर किया था। यहां पर आप देख सकते हैं उन्होंने ए ग्रेड फरवरी 2021 में प्राप्त किया था। इसी सीक्वेंस में हम देखें तो यहां पर धीरज यादव जी का कमेंट है, दिव्यांशु शुक्ला जी का कमेंट है। ऐसे ही हजारों कमेंट्स आप सभी को उस क्लास के नीचे मिलेंगे जो एग्जाम देने के बाद और रिजल्ट आने के बाद स्टूडेंट्स अपना रिव्यू देते हैं कि आखिर उनके लिए ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास कितनी उपयोगी साबित हुई है। जो भी पूरी तरह से बिना स्किप किए हुए सुनते हुए, क्योंकि एक क्वेश्चन के साथ साथ मैंने कई सारे क्वेश्चंस भी एक्सप्लेन किया है, जो पूरा वीडियो देखता है आसानी से एग्जाम में ए ग्रेड बी ग्रेड को प्राप्त कर लेता है। तो यहाँ पर कुछ रिव्यूज हैं जो आप सभी के सामने हैं, आप इन्हें देख सकते हैं। अगर इन सभी को मैं पढ़ूंगा तो आपका काफी समय व्यर्थ होगा, इसीलिए इन सभी को पढ़ना मैं उचित नहीं समझ रहा हूं। आप सभी कमेंट बॉक्स में से देख सकते हैं और आप खुद इस चीज का फैसला कर सकते हैं कि आपके लिए ट्रिपल सी महामैराथन क्लास बेस्ट है या फिर नहीं है, या अदर वीडियोज आपको देखनी चाहिए, या फिर ट्रिपल सी की एक वीडियो को देखने के बाद आप ट्रिपल सी एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर एक बार जो रिव्यूज हैं इनको देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्रिपल सी एग्जाम के लिए हमें कैसे तैयारी करने के साथ साथ निगेटिव मार्किंग और सिलेबस एग्जाम पैटर्न क्या है।
यहां पर सूरज गुप्ता जी ने अपना रिजल्ट शेयर किया था और उन्होंने मेरी बात को फॉलो किया था कि सर आपने बोला था कि ट्रिपल सी पास नहीं टॉप करना है, और thank you so much sir, मैंने आपकी ट्रिपल सी वाली पूरी प्लेलिस्ट कंप्लीट की थी और महामैराथन भी, और रिजल्ट हम सभी के सामने है। मुझे इस बात की खुशी हुई कि सूरज जी ने इस बात को फॉलो किया, उन्होंने इस बात को याद रखा कि मैंने कहा था पास नहीं टॉप करना है, और उन्होंने इसी आधार पर मेहनत की और A grade triple C exam में प्राप्त किया। आपको बहुत बहुत बधाई, ऐसे ही आप आगे बढ़ते रहें। यहां पर ट्रिपल सी एग्जाम पैटर्न और सिलेबस क्या है मैं आपको समझा देता हूं। दोस्तों ट्रिपल सी में टोटल 9 चैप्टर है। यहां पर मैं पूरा सिलेबस ओपन करके आपको नहीं दिखा रहा हूं ताकि आपका ज्यादा टाइम वेस्ट ना हो। वीडियो के नीचे मैं लिंक दे दूंगा, आप सभी वहां से चैप्टर वाइज जो आपका दिया गया है सिलेबस आप देख सकते हैं, डाउनलोड कर लीजिएगा। पहला चैप्टर आपका इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर, जहां पर आपको कंप्यूटर की बेसिक जानकारी रखनी है। कंप्यूटर क्या है, इनपुट डिवाइस क्या है, आउटपुट डिवाइस क्या है, computer memory, computer hardware, software, generation, history, classification, IT gadgets और मोबाइल ऐप के बारे में। ऐसे ही सेकंड चैप्टर है इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम, जहां पर ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में आपको जानकारी प्राप्त करनी है। थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ चैप्टर ये आपका लिब्रे ऑफिस है। ट्रिपल सी एग्जाम में अब एमएस ऑफिस से एक भी प्रश्न नहीं आते हैं, इसीलिए एमएस ऑफिस आपको नहीं पढ़ना है, लिब्रे ऑफिस आपको पढ़ना है। और मैंने लिब्रे ऑफिस पूरा एक्सप्लेन करके समझाया है। आप चैनल को विजिट करेंगे, प्लेलिस्ट मिलेगी triple C complete course in Hindi की, वहां पर सारे थ्योरेटिकल पार्ट आपको मिल जाएंगे। छठवां चैप्टर है introduction to internet and W W W. ये चैप्टर भी मैंने पूरा कंप्लीट कराया है, जहां पर आपको कंप्यूटर नेटवर्क के बारे में, इंटरनेट के बारे में, ओएसआई मॉडल के बारे में, लैंडमैन वैन के बारे में, टोपोलॉजी के बारे में, ये सारे टॉपिक्स आपको कंप्लीट करने हैं। देन सातवां चैप्टर है email and social networking and their applications का, जहां पर आपको ईमेल के बारे में, सोशल नेटवर्किंग साइट जैसे Facebook, Instagram, Twitter, instant messaging के अंतर्गत व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इन सभी के बारे में आपको अच्छे से अध्ययन करना है। साथ ही साथ ई कॉमर्स भी आपको अच्छे से पढ़ना है। आठवां चैप्टर है digital financial tools and its application का, जहां पर आपको ओटीपी, यूएसएसडी, एपीएस, नेट बैंकिंग के अंतर्गत नेफ्ट, आरटीजीएस, आईएमपीएस, इन सभी के बारे में आपको काफी अच्छे से पढ़ना है। क्यूआर कोड क्या होता है, कैसे इसका उपयोग करते हैं, ठीक है।
और लास्ट चैप्टर जो न्यू ऐड हुआ था आपके सिलेबस में, अब सिलेबस पुराना हो चुका है क्योंकि सिलेबस जून 2019 में चेंज हुआ था, उसके बाद कोई भी चेंजिंग नहीं हुई है, इसीलिए कोई भी कंफ्यूजन मत रखिएगा कि सिलेबस में अलग से कुछ ऐड किया गया है। जून 2019 के बाद सिलेबस में कोई भी चेंजिंग नहीं हुई है। Last chapter overview of future skill and cyber security है, आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, जहां पर आपको बिटकॉइन के बारे में, क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में, रोबोटिक्स के बारे में, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में, साइबर सिक्योरिटी के बारे में अच्छे से पढ़ना है। तो वीडियो के नीचे लिंक दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा सिलेबस को और आसानी से देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी का आता है कि, कि ट्रिपल सी एग्जाम में निगेटिव मार्किंग हो गई है। तो देखिए ट्रिपल सी एग्जाम में अभी किसी प्रकार की कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, इसीलिए आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। 100 प्रश्नों में से 100 प्रश्न आपको करने हैं, ठीक है। ट्रिपल सी एग्जाम 100 प्रश्नों का होता है, प्रत्येक प्रश्न के लिए एक नंबर आपको मिलते हैं, कोई भी निगेटिव मार्किंग वहां पर नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है ट्रिपल सी एग्जाम के लिए किस बुक से तैयारी करें। दोस्तों अभी मैंने आपको बताया कि जून 2019 में ट्रिपल सी का सिलेबस चेंज हुआ था, किताबें जून 2019 में प्रिंट हो गई थी, आपके लिए मार्केट्स में कुछ दिनों बाद अवेलेबल हो गई थी, तब से अभी उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। और बदलाव भी क्यों किया जाए, क्योंकि सिलेबस में कोई चेंजिंग तो नहीं हुई है। लेकिन ट्रिपल सी एग्जाम में हर बार क्वेश्चंस के पैटर्न चेंज होते हैं, लेकिन बुक में वही क्वेश्चंस हैं जो सिंपल हैं, और बुक पढ़ने के बाद हम लोग ये कहते हैं कि बुक से कुछ भी नहीं आया। हम लोग का मतलब स्टूडेंट्स एग्जाम देने के बाद। इसीलिए मैंने आप सभी के लिए कंप्लीट किया है ट्रिपल सी की एक ई बुक, जहां पर 2000 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जिसे मैंने अपडेट किया है इसी महीने पर। 2000 से अधिक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहां पर मिलेंगे। साथ ही साथ चैप्टर वाइज क्वेश्चंस मैंने दे रखे हैं, मॉडल पेपर भी दे रखा है, फाउंडर नेम्स हैं, उबंटू की बारे में आपको समझाया गया है, फुल फॉर्म्स हैं, लिब्रे ऑफिस की शॉर्टकट कीज हैं, साथ ही साथ लाइनक्स न्यूज की कमांड है। मीन्स एक कंप्लीट पैकेज दिया है जिसे पढ़ के आप ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप कर सकते हो। इस ई बुक की लिंक मैंने वीडियो के नीचे दे रखी है, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो आपको अपना नेम, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पुट करना है। आपके पास यह ई बुक आपकी ईमेल पर तुरंत पहुंच जाएगी जैसे ही आप अपने फॉर्म को सबमिट करेंगे, ठीक है। तो इसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा। क्वेश्चंस आपको सभी हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिलेंगे, ताकि इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम किसी भी स्टूडेंट को कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है।
अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है कि क्या ट्रिपल सी एग्जाम में पासिंग मार्क 50 है या 50 से अधिक है। तो ट्रिपल सी एग्जाम में पास होने के लिए कम से कम आपके 51 मार्क्स होने चाहिए। डी ग्रेड प्राप्त करने के लिए 51 से 54 मार्क्स आपके होने चाहिए। लेकिन ट्रिपल सी एग्जाम को हमें पास नहीं करना है, टॉप करना है। नतीजा आपके हाथों में है, फैसला आपके हाथों में है। जब हमें मेहनत ही करनी है तो क्यों ना हम अच्छे से मेहनत करें। मेहनत तब आपकी सफल होगी जब आपको ये पता होगा कि हमें पढ़ना क्या-क्या है। मैंने आपको बता दिया है कि आपको क्या-क्या पढ़ना है। अगर आप ईमानदारी से उन क्लासेस को अटेंड कर लेते हैं जो ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास है, पूरा आप देखिए बिना स्किप किए हुए, जो कॉन्सेप्ट मैंने समझाए हैं उन्हें समझिए, और पर डे जो शाम की आपकी साढ़े सात बजे ऑनलाइन क्लास होने वाली है उसे आप रेगुलर अटेंड करेंगे तो मैं आशा करता हूं कि आप आसानी से ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप करेंगे, ट्रिपल सी एग्जाम में एस ग्रेड ए ग्रेड ला लेंगे अगर ईमानदारी से आप मेहनत करेंगे, क्योंकि सफलता की कोई भी शॉर्टकट नहीं होती है। सफलता के लिए मेहनत ही जरूरत है, क्योंकि परिश्रम ही सफलता की कुंजी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो रहता है कि क्या ट्रिपल सी एग्जाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। तो देखिए ट्रिपल सी एग्जाम पूरी तरह से ऑनलाइन है। ऑनलाइन आप फॉर्म अप्लाई करते हैं, ऑनलाइन एडमिट कार्ड आता है, ऑनलाइन एग्जाम देंगे, ऑनलाइन रिजल्ट आएगा और ऑनलाइन ही सर्टिफिकेट भी आपका आएगा। मीन्स सब कुछ आपका ऑनलाइन है, इसीलिए कोई भी कंफ्यूजन आपको नहीं रखनी है। आपका एग्जाम ऑनलाइन ही होगा। एग्जाम का ड्यूरेशन कितना होता है, 90 मिनट का आपका एग्जाम होता है, ठीक है। मीन्स 1 घंटे 30 मिनट आपको मिलेंगे, उसमें आपको 100 प्रश्नों को सॉल्व करना है, ठीक है। तो मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर अभी भी आपके कुछ प्रश्न हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछिएगा, क्योंकि यह परिवार आपका है तो सुझाव देना और लेना दोनों आपकी जिम्मेदारी है, है ना। परिवार में ये सब तो चलता रहता है, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके सुझाव दीजिएगा और जो आपकी परेशानी है, जो समस्या है वो आप हमसे पूछिएगा। साथ ही साथ व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर कहीं पर भी फॉलो करिए, आपकी जो क्वेरी है पूछिए। जैसे ही मैं आपके पास फ्री रहूंगा आपको तुरंत रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। और ट्रिपल सी महामैराथन क्लास को देखिएगा रेगुलर, अब 7:30 पीएम पर आपकी क्लासेस होंगी, तो 7:30 पीएम पर क्लास अटेंड करिए। नोटिफिकेशन आए ना आए क्लास रेगुलर चलेगी, इसीलिए पर डे आपको तैयारी करनी है। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय। लव you दोस्तों, लव you so much.